नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक और ऐसी ousadhi से परिचय कराने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। ये जो आप ousadhi देख रहे हैं, इस ousadhi का नाम है गोधड़ी। इसको गोधड़ी, गोडी या वेकरा के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, और ये सब जगह पाई जाती है, जंगलों में और सड़कों के किनारे ये बहुत ज़्यादा मात्रा में उग जाती है। इस गोधड़ी के पत्ते दिल के आकृति के होते हैं और सब में रोए होते हैं छोटे छोटे और फूल देखिए आप छोटे छोटे कलर के होते हैं। इसको गोद गोधड़ी, वेकरा आदि के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये शीतल प्रवृत्ति की होती है, इसलिए इसके अनेकों फायदे हैं। नमस्कार दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, ये जो आपको ये बीज का गोधड़ी विकरा का जो आप ये देख रहे हैं छोटा सा पौधा, इस तरह ज़मीन पे फैलता है और ये उन्माद की बहुत अच्छी ousadhi है। उन्माद, जिनको पागलपन की बीमारी होती है, जो पागलपन के रोगी हैं, उन्माद के जो रोगी हैं, उनके लिए ये पौधा बहुत अच्छा है। ये शंखपुष्पी के ही तरह काम करता है। दोस्तों, इसको ये क्या करेंगे आप, जिनको उन्माद की बीमारी है तो वो पंचांग ले लें और पंचांग लेकर के अगर ताज़ा पंचांग लेते हो तो इसको कूट पीस करके आप वो रस निकाल लें और उस रस में आप वो जो है मिश्री मिला करके अगर सेवन करते हैं सुबह शाम तो ये उन्माद में बहुत ज़्यादा लाभकारी है, पागलपन की बीमारी में बहुत ज़्यादा लाभकारी है। अगर आप इसका चूर्ण बना करके सेवन करते हैं तो इस गोधड़ी का पंचांग, शंखपुष्पी का पंचांग और ब्राह्मी का पंचांग, इन तीनों औषधियों का पंचांग लेकर के आप कूट पीस करके चूर्ण बनाइएगा और चूर्ण बना करके सुबह शाम अगर सेवन करते हैं तो ये उन्माद की बीमारी को, पागलपन की बीमारी को ये दूर कर देता है। मिर्गी के रोगियों के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है। आप क्या करेंगे, बच और कूट अतीस, बच कूट अतीस और ये गोधड़ी, शंखपुष्पी और ब्राह्मी, इन छः सदियों को ले लें और छः सदियों को लेकर के आप इसको कूट पीस करके चूर्ण तैयार कर लें और इस चूर्ण में आप कपड़े से इसको छान लें और छना हुआ कपड़ा का चूर्ण अगर आप सेवन करते हैं तो ये मिर्गी रोग में बहुत ज़्यादा गुणकारी है। पुराने से पुराने मिर्गी रोग में ये लाभ दे देती है। दोस्तों, तो पागलपन में, मिर्गी रोग में और आपके पेट दर्द में, पुराने से पुराने पेट दर्द में अगर आप इसे बेकरा के इस पंचांग को या तो सोरस को आप थोड़ी काली मिर्च और सेंधा नमक डाल करके अगर सेवन करेंगे तो पुराने से पुराना जो रोग है उसमें आराम मिल जाता है। दोस्तों, लीवर की खराबी में, लीवर की खराबी में यहाँ लीवर में सूजन आ जाती है, तिल्ली में सूजन आ जाती है, वहाँ पर आप इस गोधड़ी के पंचांग का प्रयोग कर सकते हैं।
तो बहुत ज़्यादा लाभकारी है। स्वरस पीजिएगा या चूर्ण बना करके प्रयोग करें। सिर दर्द है तो आप इसको पीस करके और जो चटनी से भांति पीस लें और लेप सा बना लें, अपने मस्तक पर आप लगा सकते हैं इसको। तो मस्तक पर लगाने से ये मस्तक को शीतलता प्रदान करेगा और गर्मी के कारण जो होने वाला सिर दर्द है उसको ये दूर कर देगा। दोस्तों ये गोदड़ी वेकरा ये बीज का बहुत अच्छी औषधि है, आप इसका ज़रूर प्रयोग करिएगा। ये बुखार में अगर कहीं पर भी आपको जैसे बवासीर में ब्लड चल रहा है या नक्सीर का ब्लड है तो इसको आप बहुत जल्दी प्रयोग करके रोक भी सकते हैं। इसका सौरख, पंचांग या फिर इसका क्वाथ बना करके प्रयोग किया जाता है।